फूल तुम्हें भेजा है खत में, फूल नहीं मेरा दिल है, फूल तुम्हें भेजा है खत में।
Hello friend, welcome to technical Labhera YouTube channel. और फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है वो हम इस आर आई जी से और केवल इस माइक से रिकॉर्ड करके दिखाएंगे एक बेहतर क्वालिटी की वॉइस, ठीक है। किसी भी सॉन्ग को आप इस karaoke mic से रिकॉर्ड कर सकते हैं डायरेक्ट अपने फ़ोन में, ठीक है। तो आप वीडियो में बने रहिए और मैं आपको इसमें रिकॉर्डिंग करके दिखाता हूं कि किस तरह से इस आर आई जी से और हम डायरेक्ट इस माइक से बेहतर क्वालिटी की जो है आवाज़ ले सकते हैं, ठीक है। और हम इस मिक्सर का यूज नहीं करने वाले हैं क्योंकि हर किसी को मिक्सर खरीद नहीं मिलता, ठीक है। हर किसी को मिक्सर नहीं खरीद मिलता क्योंकि ये महंगे महंगे आइटम है और हर किसी को नहीं खरीद सकता, पर इसे हर कोई खरीद सकता है, ठीक है। ये एक karaoke mic है और ये मैंने लगभग दो साल पहले ली थी, साढ़े तीन सौ रुपये में मेले से ली थी, ठीक है। तो वहाँ मैं घूमने गया तो इसमें मैंने ले ली है। तो आप इस माइक को भी परचेस कर सकते हैं, इसके द्वारा मैं इसको रिकॉर्ड करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो माइक का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। एक बेहतर क्वालिटी की माइक है और ये जो माइक है वो इतनी अच्छी क्वालिटी की नहीं है क्योंकि ये मेला से ख़रीदी हुई है। तो इनका लिंक डिस्क्रिप्शन में है और चलिए हम इनसे रिकॉर्डिंग करके दिखा देखते हैं। तो मैं सबसे पहले इस मोबाइल का कवर हटा लेता हूँ और आपको दिखाने के लिए इस फ़ोन को मैं इस तरह से रख देता हूँ, ठीक है। तो मैं इसमें रिकॉर्डिंग ऑन कर रहा हूँ और इस आर आई जी को मैं कनेक्ट कर रहा हूँ इसके हेडफोन के साथ, ठीक है। इधर गया ये, ये हेडफोन में इस तरह से मैंने कनेक्ट कर लिया और ये जो है 6.35mm का जैक मैं इसको कनेक्ट कर रहा हूँ इस आर आई जी से, ठीक है। और इसको ये 3.5mm का जैक जो है इसको मैं इसमें कनेक्ट कर रहा हूँ माइक में, ठीक है। तो मैं माइक को ऑन कर लेता हूँ और इसको
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
और Mic भी मैंने इसमें कनेक्ट कर लिया है। तो मैं चलिए इसमें एक सॉन्ग का कराओके बुला बुलाता हूँ और उससे आपको रिकॉर्डिंग करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो मैंने रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर ली।
फूल नहीं मेरा दिल है, प्रियतम मेरे मुझको लिखना, क्या ये तुम्हारे काबिल है। प्यार छुपा है खत में इतना, जितने सागर में मोती, प्यार छुपा है खत में इतना, जितने सागर में मोती।
तो आपने इसकी आवाज़ सुन ली कि किस तरह से मैंने इसमें रिकॉर्डिंग की है। तो आपको रिकॉर्डिंग होती हुई दिखाई होगी ये इस तरह से। तो मैं बता देता हूँ आपको किस तरह से इसमें कनेक्ट करना है। तो ये देख सकते हैं आप, इस तरह से कुछ कनेक्ट किया है। जो है हमारे पास एक केबल है जिसका जिसका एक सिरा 3.5 पॉइंट mm का है और एक सिरा थ्री पॉइंट मतलब six six point three five mm का है। तो जो six point three five mm का सिरा है उसको आर आई जी के साथ इस तरह से कनेक्ट कर देंगे, देखिए, ठीक है। और इस आर आई जी से जो हमारी ये थ्री पॉइंट फाइव एम की जो निकलती है केबल, तो इसको हम इस तरह से अपने हेडफोन में लगा देंगे फ़ोन के। और ये जो थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक बचा वो हम इसको अपने माइक के आउटपुट में लगा देंगे। जो karaoke mic है इसके आउटपुट में लगा देंगे। यहाँ देखिए आउटपुट का सिस्टम दिया है, यहाँ इस तरह से लगा देंगे, ठीक है। और रिकॉर्डिंग हमारी चालू होने लगेगी इससे, ठीक है। तो आपको इसमें कोई मिक्सर वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस एक केबल की ज़रूरत पड़ेगी और इस आर आई जी की और इस karaoke mic की। तो आपको इस इस तरह से रिकॉर्ड कर लेना है। और इस माइक में काफ़ी ऑप्शन है। अगर किसी गाने का कराओके नहीं है तो उसको बनाना चाहते हैं तो डायरेक्टली एक सॉन्ग प्ले कीजिए और इस रिकॉर्ड वाले बटन को टैप कर दीजिए, जो रिकॉर्ड वाला बटन है, और यहाँ से कराओके बन जाएगा, ठीक है। और आपको कराओके बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। और इसको अगर होल्ड रखेंगे तो ये फीमेल आवाज़ में चेंज हो जाएगा। देखिए मैं एक बार आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। और वीडियो को दोस्तों लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इन सारे आइटमों का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं।